नमस्कार चाहतियों स्वागत आपका हमारी यूट्यूब चैनल में आज हम पढ़ेंगे वाक्य विचार वाक्य विचार के अंदर गल आज हम रचना के आदार पर वाक्य के कितने वेद होते हैं उनके बारे में अधियन करेंगे इससे पहले हमने वाक्य को अर्थ के आदार पर पढ़ लिया था और उससे पेले भी हमने वाक्य का जो दो अंग होते हैं, उद्देशय और विदई उसके बारे में हमने आधियन कर लिया है आज का टोपिक है रचना के आधार पर वाक्य के भेद सुरु करता है topic सुरु करने से पहले अगर आप मारे channel पहली बार पता रहे हैं तो please हमारे channel को subscribe करें जो red वाला subscribe button है उसको क्लिक करें और उसके पास पास ये ऎक्लिक करने के बाद में बेल आइकन है उसको भी प्रेश कर लें ताकि पर देख नोटिपिकेसन आपक प्राप्त हो शके हैं तो इससे पहले जो तीन वीडियो वाक्ये से समदित बने हुए हैं उनको भी आप पल्ले लिस्ट में जाकर के देखें डिस्क्रिप्स से में उनका लिंक के वो दे दिया जाएगा और उनका भी आप अच्छे से दियन करें आज का टोपिक है रचना के आदार वाक्ये के भेद वाक्ये जैसे कि हमने पढ़ लिया है कि भासा की शब्स चोटी काई वर्ण होता है और वर्णों के सार्थक मेल को शब्द कहते हैं और शब्दों के सार्थक मेल को वाक्ये कहते हैं शब्दों का जब सार्थक मेल बन जाता है तो एक वाक्ये का निर्मा होता है तो उसके बाद हमने वाक्ये के दो अंग पड़े उदेशे और विधेई उदेशे जो करता ही उदेशे होता है और करता की जो विशेस्ता बताता है वो करता का विश्तारक होता है और उसके अलावा जो विधाई होता है, विधाई में करम आता है, क्रिया आती है और वो शारिक चीजे हैं वो विधाई के अंदर आती है उसके बाद हमने अर्थ के आधार पर वाक्य के आठ वेद पढ़े जो कल के वीडियो हमने पढ़ ले आज हम रचना के आधार पर वाक्य के तीन वेद होते हैं कितने होते हैं? तीन होते हैं रचना के आधार पर वाक्य के तीन वेद होते हैं कौन-कौन से साधारण, मिस्र और संयुक्त रशना गादारवर वाक्य के तीन बेद होता है साधारण, मिस्र और संयुक्त जिस वाक्य में एक ही उद्देश्य और एक ही विदेई हो उसे साधारण वाक्य कहते हैं आप सब भली भांती जान चुके हैं कि उद्देश्य की शेकते हैं और विधेई की शेकते हैं तो इसके बारे में ज़्यादा मुझे बताने की जरूरत नहीं है मैं नहीं समझता और एक बार पुने बता देता हूं कि उद्देश्य जो वाक्ये के अंदर करता तथा करता की जो विशेष्था बताते हैं वो सब उदेश्य के अंतर गताते हैं और विदेई में कर्म, क्रिया और जो पुर्ग वाक्य होते हैं पुर्ग जो करता होते हैं पुर्ग जो भी होते हैं वो सारे विदेई के अंतर गताते हैं तो जिस वाक्य में एक ही उदेशे हो और एक ही विदेई हो चाई वाक्य कितना भी बड़ा क्यों नहीं हो लेकिन उस वाक्य में उदेशे एक हो और विदेई एक हो तो वाक्य साधान वाक्य कहलाता है तो इस तरीके से हमें द्यान रखना है कि वाक्ये में एक ही उदेश होना चीए और एक ही विदेई होना चीए तो निता खाना बना रही है निता क्या है उद्देश है और बनाना क्रिया है बनाना क्रिया है तो अब हम देखें इसमें तो निता एक यह उद्देश है और यह खाना बना रही है यह विधह है तो कोई दूसरा इसमें कोई वाक्य नहीं जुड़ागा है यह साधान वाक्य, मिस्र वाक्य, मिस्र या मिस्रित वाक्य, मिस्र का तत्परिय यह होता है कि किसी चीज को मिस्रित करने के बाद में अगर पुने निगाल लिया जाता है तो पिछे बचेवी चीज का सार्थ करत नहीं होता है, तो इसी तरह से अपने इस वाक्य के अंदर भी होता है जिस वाक्य में एक परधान उपा क्या है तथा एक या एक से अधिक आसरित उपा क्या हो उसे मिस्र वाक्य कहता है यानि एक तो क्या होता है परधान उपा क्या होता है और एक या एक से अधिक कोई अस्तित्य नहीं बसता है आस्तित उपा के जो उस वाक्य से जुड़ा हुआ है उसका सार्थक अर्थ में निकलता है तो इसमें उलरण के रूप में गंदी जी ने कहा की सदा सत्य वोलो तो इसमें प्रधान उपा क्या है गंदी जी ने कहा गंदी जी ने कहा अब क्या कहा की सदासत्य बोलो अब गंदी जी ने कहा ये अगर निकाल देते हैं तो की सदासत्य बोलो इसका कोई आशार्त अगर्थ ने निकल दे है ठीके और इसको अगर गंदी जी को भी निकाल लेते हैं तो क्या कहा गंदी जी ने ये भी पता नहीं है तो ये जब दोनों वाक्य जुड़ जाते हैं तो एक नई वाक्य का निर्मान करते हैं और ये मिस्र वाक्य का दर्गत आते हैं गांदी जी ने कहा की सदा सत्य बोलो अब ये परधान उपाक्य और आसरे दुपाक्य होते क्या हैं उनके बारे में फोड़ा सा देख लेते हैं क्या होता है प्रधान उपवा के और क्या होता है आश्रित उपवा के जो उपवा के प्रधान या मुखे उद्देशे और मुखे विदेशे बना हो उसे प्रधान उपवा के कहते हैं गंदी जी ने कहा, गंदी जी ये प्रधान उपाक्य है, गंदी जी मुख्य उदेश्य हैं, तो कहा मुख्य विदेई है, अब ये छोटा सा वाक्य है, गंदी जी ने कहा, ये दो चिजों से मिलकर के बनावा है, एक में है उदेश्य है, दूसरे में विदेई है, गंदी जी है उदेश है और कहना ये विदेई है कहना विदेई है तो मुख्य उदेश है गांदी जी है और मुख्य विदेई है वो कहना ये क्रिया है और ये है विदेई तो इसको हम परधान उपाके कहेंगे ये परधान उपाके कहलाता है ठीक है उसके बाद में आसरित उपाके जो उ परदान उपा की नहीं घा वन के लाखन के अुपा के जो परदान उपा की लेकिन इसके आशरित है वो ये वाकिश科 बन्ता है की की सदा सत्य बोलौ गांदी जिनका किस दा सत्य बोलोती है इसके आस्रित उपाकिय अब ये आस्रित उपाकिय ये भी तीन परकार के होते है आस्रित उपाकिय जो होते है ये भी तीन परकार के होते है इसमें आस्रिता संग्या से निर्बर होती है विशेशन से निर्बर होती है और क्रिया विशे किसी संग्या के इस्तान पर होता है तो उसे संग्या उपाक्य कहते हैं संग्या उपाक्य का प्रारम प्राय है की में होता है उक्तवाक्य में की सदासत्य बोलो की से प्रारम होने करन संग्या उपाक्य कहलाई इसमें संग्या उपाक्ये में हमें एक ध्यान रखनी है कि इसमें हमें सा संग्या उपाक्ये अगर ऐसा पूछ भी लेना तो इसमें जां संग्या उपाक्ये होगा वहां की जुड़ा होगा ये इसके एक पैचान है कि मिसर वाक्ये में एक परदान उपाक्य हो एक आसरित उपाक्य हो तो इसमें पूछ ले कि इसमें कौन सा है वो उपाक्य जुड़ा हुआ है आसरित उपाक्य में कौन सा जुड़ा है यह संग्या है विशेशन है या क्रिया विशेशन है तो अगर कील उस में जुड़ावा है परधान और आसरिद उपक्ये में की अगर जुड़ावा है तो वो संग्या उपक्ये होगा वो संग्या उपक्ये होगा तो ये जो की है वो की संग्या का धोतक है विशेशन उपक्ये जब कोई आसरिद उपक्ये जो आस्रिदू वाक्य होता है परधान उपाक्य के किसी संग्या या सरो नाम शब्द की विशेष्था बतलाते हैं जो परधान उपाक्य होता है उसके किसी संग्या या सरो नाम शब्द की विशेष्था बतलाते हैं तो उस उपाक्य को विशेशन उपाक्य कहते हैं विशेशन उपाक्य कहते हैं यानि जो विशेशन उपाक्य कहते हैं परदान उपाक्य की उसे सेंग विशेशन उपाक्य कहते हैं विशेशन उपाक्य के प्राय है जो जिसका जिसकी जिसके इन चार सब्दों को दियान रखना है विशेशन उपाक्य अगर पूछ ले तो ये होंगे जो जिसका जिसकी और जिसके ये चार सब्द अगर आ जाएं और पूछ ले कि इसमें कौन सा आसरित उपाक्य है तो विशेशन उपाक्य होगा सिंग्या के लिए की होगा जो विद्वान होते हैं उनका सबी आदर करते हैं तो ये उनका जो है ये विशेशन उपाक्य है विशेशन आसरित उपाक्य है जो विद्वान होते हैं उनका सबी जगे आदर होता है तो ये विद्वान के लिए उनका शब्द इनके लिए आया है क्रिया विशेशन उपाके जब कोई आश्रित उपाके परधान उपाके की क्रिया की विशेशता बतलाए परधान जो उपाके होता है उसके अंदर जो क्रिया होता है उसके अगर विशेशन बतलाते हैं या सूर्चना देते हैं तो उसे आश्रितुपा के या क्रिया विश्चनुपा के की सुरुवात होती है और क्रिया विशेशन में यदी जहां जैसे यद भी क्यूंकि जब तब आदी से क्रिया विशेशन की सुरुवात होती है तो यदी राम परिश्रम करता तो अविश्य उत्तिरन होता है तो यह है मिस्र वाक्य या मिस्रित वाक्य की पहचान और मिस्रित परकार इनमें क्या होता है कि एक वाक्य जो उपवाक्य होता है वो आश्रित उपवाक्य से इस तरीके से जुड़ा होता है कि अगर उश्च में परधान उपवाक्य निकाल दिया जाए या आश्रित उपवाक्य निकाल दिया जाए तो पिछे जो वाक्य बजता है उसका कोई प्रधान उपवाक्य के मिस्र में और दूसरा उसके उपर निर्बर होता है उसके उपर निर्बर होता है आस्रित होता है सेउत वाक्ये जिस वाक्ये में दो या दो से अधिक साधारण वाक्ये या प्रधान उपवाक्ये या समाना दिकरण उपवाक्ये किसी सहींजक अर्था जो जो जुड़ने वाले शब्द होते हैं तथा एवम या अथ्वा अउर परंतू लेकिन किन्तू बलकी अधै आधि शब्दों से जुड़े हो तो उसे सहींजक वाकिय कहते हैं अब इसमें क्या होता है कि दो या दो से अधिक शाधान वाक्य होते हैं पहली बात तो यह है या फिर परधान उपाक्य या जो समान अधिकरन वाले जो वाक्य होते हैं उपाक्य होते हैं वो किसी सयोजिक शब्द जैसे अत्तथा एवम या अत्वा और किंतु परंतु लेकिन ये सारे key words हैं संयुक्त वक्यों के ये सारे key word है और आप उनके जो मिस्रिवाले हैं उनके संया विशेशन और क्रिया विशेशन के भी ध्यान रख लेएन वो उनके key word है तो इसमें भरत आया किंटु भुपेंदर चला गया यहां किन्तु जो है यह सेयुक्त वाक्य की पैचान करवा रहा है भरत आया यह अलग उपाक्य है और भुपेंदर चला गए यह अलग उपाक्य है इसमें किन्तु अगर निकाल करके अलग-लग कर देते हैं तो इसमें कोई फिर दिखकत वाली बात नहीं जैसे भरताया दुरताया ये कोई किसी से जुड़ा ववाकिय नहीं है भूपेंदर चला गया है अईसी दिबाद है तो इनकी पहचान के लिए क्या करना है कि किन्टु परुंतु लेकिन अत्व याएवं बल्कि अतेश्वारे शब्द है वो सेवत उपाक्य के पेचान के दियुतत है समाना दिकरण उपाक्य ऐसे उपाक्य जो परधान उपाक्य या आशरित उपाक्य के समान अदिकार वाले हो उसे समान अदिकरण उपाक्य कहते है यानि जो कौन से वाक्य है जो परधान उपाक्य या आसरित उपाकी के समाना अधिकार वाले हो उपाकी कहते हैं आज का टोपिक आपके complete होता है ये टोपिक आपको कैसा लगा और इससे शमाने दो जो पहले वाले वीडियो है आप description जाकर लिंक प्राप्त कर लें और वहाँ से जाकर कि आप उन वीडियो को भी जरूर देखें इस वीडियो को जादा से जादा शेयर करें लाइक करें हमारे यूट्यूब चैनल को अधिक शाधिक शेयर करें मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमश्कार जैहिंद